Hello and a huge welcome to English On. I am Bharti. In today's video, we learn an idiom. Let's have a look at a comic strip. आज की वीडियो में हम एक मुहावरा सीखते हैं। Please concentrate on the screen. Here you can see a cartoonized picture where a girl is talking to a boy. आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये लड़की अपने एक फ्रेंड से बातें कर रही है। चलिए देखते हैं ये लड़की क्या बोल रही है, अपने फ्रेंड से क्या बातें कर रही है। ये लड़की इस लड़के को बोल रही है, are you really nervous about tonight's performance? क्या तुम सही में बहुत ज़्यादा नर्वस हो, चिंतित हो आज रात की परफॉर्मेंस को लेके? मे बी आज रात को इस लड़के का कोई शो हो या फिर ये कंपटीशन में पार्ट ले रहा हो या कोई कॉन्टेस्ट हो, तो ये इससे पूछ रही है, बातचीत कर रही है। तो कहती है क्या तुम सच में चिंतित हो आज रात की परफॉर्मेंस के लिए? डोंट वरी, चिंता मत करो, यू विल बी फाइन, सब कुछ ठीक होगा। Break a leg. अब इस लड़की ने एंड में बोला break a leg. अब ये लड़का सोच में पड़ गया, ये लड़की मुझे टांग तोड़ने तोड़वाने को क्यों बोल रही है। पर ऐसा नहीं है दोस्तों, ये लड़की इसको ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रही, घबराइए मत, ये बिन बात के ही डर रहा है, ऐसा कुछ नहीं बोल रही। Break a leg एक ईडियम है। मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था, idioms का लिटरल मीनिंग नहीं होता है, idioms का फिगरेटिव मीनिंग होता है। हमें मीनिंग निकालना पड़ता है, फिगर आउट करना पड़ता है। Break a leg एक ईडियम है जिसका मतलब होता है गुड लक या फिर ऑल द बेस्ट। ये लड़की इस लड़के को break a leg बोल रही है, इसको ऑल द बेस्ट विश कर रही है। आज रात ये जिस भी कॉन्टेस्ट में हिस्सा लेने वाला है उसके लिए, या जो भी कंपटीशन में ये पार्टिसिपेट करने वाला है या कहीं पे डांस करने वाला है, तो ये इसको विश कर रही है break a leg, good luck. अच्छा, इस ईडियम के बारे में मैं आपको एक और जानकारी देती हूँ। ज़रूरी नहीं है आप ये break a leg इडियम को किसी सेंटेंस में ही यूज़ करें, आप इसको स्टैंड अलोन भी यूज़ कर सकते हैं। आप किसी को भी गुड लक या ऑल द बेस्ट की जगह break a leg बोल सकते हैं। यह ईडियम नेटिव स्पीकर्स यूज़ करते हैं instead of all the best या गुड लक। आया आपको समझ में ये ईडियम, इसका मीनिंग क्या है? Thanks for watching. Please do like, share, comment and subscribe to English On for a spoken English class experience. All the links are given in the description box. Bye for now.